दोस्तों जैसे कि हम कहते हैं कि स्कैल्पिंग करनी है, कोई भी होल्डिंग, कोई भी बीटीएसटी नहीं करनी है आपको। तो आप देखेंगे यहाँ पे लॉस रिकवरी हुई है 8000 की, और आप देख सकते हैं हमारा फ्री TELEGRAM CHANNEL है जिसमें हम बताते हैं कि आप अपने लॉस रिकवर कर सकते हैं। अगर आप कल भी करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज का देखिएगा मॉर्निंग का चार्ट क्या था, डाउन ट्रेंड का, और आप देखेंगे तो मात्र देखिएगा 10 मिनट में आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिला। तो कल मिस नहीं करना चाहते हैं तो जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और मेरा कहना हमेशा यही रहता है कि ग्लोबल इवेंट पे देखिएगा इम्पैक्ट कैसे पड़ेगा। कल आपको 7 बजे का या 6:30 बजे का वीडियो आपने देखा होगा, तो आपने उसमें मैंने बताया था जब तक डेटा नहीं आया था फेड का, मैंने आपको बताया था कि DOW JONES में क्रैश होगा। तो DOW JONES पे आपको एज इट इज क्रैश देखने को मिला। फिर आपने देखा एस जी निफ्टी गिरा, उसी हिसाब से देखिएगा मार्केट में भी थोड़ा सा डाउन ट्रेंड रहा शुरुआती 11 बजे तक, उसके बाद फ्लो बदल गया। लेकिन अभी भी अमेरिका में, वेस्टर्न के कंट्रीज़ में पैनिक कम नहीं हुआ है। तो यानी कि जो प्रॉब्लम क्रिएट होगी वो प्रॉब्लम क्रिएट रहेगी वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे मल्टीपल इवेंट बने हुए हैं, मल्टीपल डेटा आता रहा है। फेड ने बोल तो दिया लेकिन क्या बोला आपको नहीं पता। फेड ने देखिएगा 0.25 का बीपीएस का जब देखिएगा रेट हाइक किया तो उन्होंने क्लियरिटी किसी भी पर्टिकुलर सेगमेंट में नहीं दी है। क्लियरिटी नंबर 1 उन्होंने ये नहीं बताया कि पॉज कब करेंगे। क्लियरिटी नंबर 2 उन्होंने ये नहीं बताया है कि बैंकों का क्या, लाइक अगर आप पॉज भी कर दोगे, आप नहीं बढ़ाते हो, आप ये कंफर्म देखिएगा मार्केट ने मान लीजिए समझ भी लिया कि आप नहीं बढ़ाओगे, तो क्या आप ये बताइए कि उसके बाद ये होल्ड कहाँ तक करोगे, बैंकों का क्या होगा, इन बैंकों के डूबते हुए सिनेरियो के बारे में आपको क्या कहना है। तो उसमें क्लियरिटी नहीं आई। तो वो जो सिचुएशन है ना कि बहुत सारे सेंट्रल बैंकर्स हुए हैं, बहुत सारे देखिएगा गवर्नर अमेरिका में हुए हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा पैनिक कर दिया है इकॉनमी को। तो कुछ ऐसी स्थिति देखिएगा ना हो जाए, तो इसलिए आपको अलर्ट रहना है। यहाँ पे 2-3 मई का जो देखिएगा आउटकम था वो एज इट इज़ जो एक्सपेक्ट किया गया था वैसा ही हुआ, और जिस तरीके से रिएक्शन आना था वो भी वैसा ही हुआ कि लाइक इकॉनमी पहले से पेन में थी और पेन में आने के बाद उसमें देखिएगा stock market पे भी इम्पैक्ट दे दिया। मैंने आपको पहले 1 तारीख को बताया था कि यहाँ पे जब DOW JONES का आउटकम आने वाला होगा तो 500-600 पॉइंट आप इधर उधर ले लीजिए। तो आपने देखा 2 दिन में लगातार DOW JONES में लगातार गिरावट देखने को मिली, और कल की गिरावट थोड़ी और ज़्यादा देखिएगा ज़्यादा ही कुछ, अ, एग्रेसिव थी क्योंकि फ्लक्चुएशन उसमें ज़्यादा था। तो अब जो आगे के जीडीपी डेटा, आगे का देखिएगा जॉब का डेटा, बहुत सारा डेटा जो आएगा वो अब मार्केट में देखिएगा फ-, पक्ष में नहीं आने वाला है। तो आप देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीके से ये डेटा इम्पैक्ट करेगा, क्योंकि अभी तक जब जितना रेट हाइक हुआ है उसके बेसिस पे जो आपको रिएक्शन देने में मिला वो रिएक्शन आपको फेड से पहले देखने को मिला था जब देखिएगा डेटा आया था जॉब ओपनिंग का, उसके बाद 500 पॉइंट DOW JONES गिर गया था। तो अब देखिएगा नेक्स्ट डेटा, आज आपको पता है थर्सडे है, तो थर्सडे को डेटा आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, रात को डिस्क्लोज होगा। तो जैसे ही डेटा आएगा तो उसके हिसाब से रिएक्शन देखने को मिलेगा। वो डेटा होता है इनिशियल जॉब क्लेम का डेटा। तो इनिशियल जॉब क्लेम का डेटा रिसेशन के फेवर में आएगा, रिसेशन के फेवर में आएगा तो बात वहीं पे आके रुक जाएगी कि फेड ने इकॉनमी को इतना ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर दिया है कि ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो आपको पता है कि जब ये डेटा आएगा तो उसी समय DOW JONES उस पर रिएक्शन देगा, उसी समय देखिएगा आपको फिर से जो पहले से पेन है वो थोड़ा सा इंक्रीमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा। दूसरी चीज़ देखिएगा बैलेंस ऑफ ट्रेड का डेटा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से डॉलर डोमिनेट कर रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, या फिर किस तरीके से डॉलर देखिएगा बैकफुट पे आ रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, ये बैलेंस ऑफ ट्रेड बताएगा। तो बैलेंस ऑफ ट्रेड आपको इंडिकेशन देगा डॉलर इंडेक्स, यानी डॉलर इंडेक्स में अगर अप ट्रेंड देखने को मिलता है तो यानी कि ये चीज़ अच्छी नहीं है कैपिटल मार्केट के लिए, और डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है तो ये चीज़ चलिए अच्छी है मार्केट में। तो ये डेटा तो बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है, इनिशियल जॉब क्लेम का डेटा, क्योंकि इसकी बात फेड के मिनट्स में होगी जो थोड़े दस दिन में, दस दिन के बाद आएंगे। आगे आगे आपको पता है कि दूसरा बहुत बड़ा देखिएगा जो डेटा आना है वो आना है आपको यहाँ से, वो आना है ECB इंटरेस्ट रेट डिसीजन। और आपको पता है ये डेटा इम्पैक्ट करेगा पूरे यूरोप को, 20 नेशन को, यूरोजोन को, 20 नेशंस को। तो आप समझ सकते हैं कि इम्पैक्ट बड़ा आएगा क्योंकि वहां से प्रेशर बनेगा, फिर देखिएगा DOW JONES से प्रेशर बनेगा तो इम्पैक्ट पड़ेगा एशियन मार्केट पे भी। तो इस चीज़ को भी आपको नहीं भूलना है। और कल भी डेटा बहुत सारा आना है, जैसा कि आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन का डेटा, रिटेल सेल का डेटा, और अगर आप देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा और नॉन फार्म पेरोल्स का, यूज कार प्राइसेस का, इन सब का डेटा कल आपको देखने को मिलेगा। तो इसके हिसाब से मार्केट आ, क्या करेगा, बिहेव करेगा। लेकिन अब जो आपकी निगाहें होनी चाहिए वो होनी चाहिए ईसीबी पे कि फेड ने तो अपना काम कर दिया, फेड ने तो जो बताया था वो कर दिया, लेकिन ईसीबी क्या, ईसीबी के एक एक सेंटेंस पे देखिएगा 20 नेशन डिपेंड करते हैं। आपको पता है यूरो जोन पूरा जो होता है वो बिहेव करता है, तो यहाँ पे भी रेट हाइक होने वाला है क्योंकि यहाँ पे इन्फ्लेशन तो 10% के आसपास है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इनके लिए चैलेंजिंग टास्क होगा जब ये बताएंगे कि आगे की रणनीति क्या बना रहे हैं, कितने रेट हाइक करेंगे, बैंकों की स्थिति क्या है, जिस तरीके से अमेरिका के बैंक डूब रहे हैं तो वहाँ पे भी पेन बनने वाला है। तो उन सारी चीज़ों का इम्पैक्ट आपको देखिएगा मार्केट पे देखने को मिलेगा, मार्केट के साथ साथ कमोडिटीज पे देखने को मिलेगा और फिर आपको देखेगा वो कल मार्केट में देखने को मिलेगा। तो ये एक बहुत की डिसीजंस हैं, इसके हिसाब से ही देखिएगा वर्क करिए। बहुत सारे लोग होल्डिंग करते हैं, बहुत सारे लोग बीटीएसटी करके ले जाते हैं, लॉस होता है, क्योंकि जब तक स्ट्रैटेजी क्लियर नहीं होगी लॉस ही होगा। तो इसीलिए कहते हैं कि इन सब चीज़ों पे फोकस करना है कि अभी एक और ईसीबी की तरफ से डिसीजन आना है जिसके बेसिस पे आज रात DOW JONES में गिरावट देखने को मिल सकती है। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.